हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Gaurav Bhardwaj, को फाउंडर Realty Rhino, और आज मैं इस वीडियो के अंदर आपके लिए एक स्पेशल प्रोजेक्ट, स्पेशल डील लेके आया हूँ इन्वेस्टर्स के लिए। अगर आप इन्वेस्टर हो और real estate, commercial real estate में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, आपको एक अच्छा खासा आरओआई चाहिए और एक लॉन्ग टर्म इनकम चाहिए, एक स्टेबल इनकम चाहिए, और आप कंफ्यूज हो अभी कि कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है, सो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, इसके अंदर आपके सारे क्वेश्चंस के जवाब मिलेंगे, गारंटीड मिलेंगे। और यहाँ पे मैं आपको इस एक ऐसे प्रोजेक्ट में लेके आऊँगा, जाऊँगा जहाँ पे जो इसका फ्रंट है, पहली चीज तो है बिल्कुल Dwarka Expressway पे है, बैंग ऑन Dwarka Expressway पे है, नंबर वन। सेकंड, जो इसकी यूएसपी है, जो इसका मेन फीचर है, यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन है, वो ये है कि ये एक किलोमीटर का इसका फ्रंट है। जी हाँ, एक किलोमीटर का, और वो भी बिल्कुल Dwarka Expressway पे एल शेप के अंदर एक किलोमीटर का फ्रंट है, जो कि प्राइम लोकेशन है, दिल्ली के बिल्कुल नजदीक है, ऑलमोस्ट जीरो किलोमीटर है दिल्ली Gurgaon के बॉर्डर से। और जो आने वाले टाइम के अंदर डेवलपमेंट हो रहा है इस सेक्टर के अंदर, वो बड़ा ही जबरदस्त है। मैसिव डेवलपमेंट्स चल रहे हैं, लाइक आईआईसीसी हो गया, आपका डिप्लोमेटिक एनक्लेव हो गया, भरत वंदना पार्क हो गया, मेट्रो स्टेशन प्लान्ड है यहाँ पे इस सेक्टर के अंदर अगले तीन से चार साल के अंदर। जैसे ये प्रोजेक्ट कंप्लीशन पे आएगा, डिलीवरी पे आएगा, उस टाइम पे यहाँ पे आपका मेट्रो भी चल चुकी होगी, उस टाइप के प्रोविजंस हैं यहाँ पे।
हाय गाइस, मेरा नाम है गौरव भारद्वाज।
तो अभी मैं आपको इस प्रोजेक्ट पे बता देता हूँ कि इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है एग्जैक्टली। तो इसके बारे में मैंने वीडियो तो ऑलरेडी बनाए हुए हैं हमारे चैनल पे, बट मैं आपको ये जो वीडियो है ये स्पेशली अगर आप रेस्टोरेंट देख रहे हो, रेस्टोरेंट का स्पेस ओपन एयर, तो उसके एंगल से वीडियो बना रहा हूँ। तो ये बिल्कुल प्रोजेक्ट की मैं आपको पहले कुछ इमेजेस दिखा देता हूँ, so that you can have look and feel of this property, how it is going to look like once it is going to get completed. और ये जो बिल्डर है इसने ऑलरेडी इस टाइप के प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी डिलीवर करे हुए हैं। तो ये एक लुक एंड फील है इस प्रोजेक्ट का। एम थ्री एम का वन वन थ्री सेक्टर के अंदर एक Commercial Project है, हाई स्ट्रीट रिटेल प्रोजेक्ट है, Capital Walk करके। और पीछे यहाँ पे रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं एम थ्री एम के, और आगे की तरफ ये Commercial Project है। ये आपका बिल्कुल Dwarka Expressway है, बैंग ऑन। तो जैसे ही आप Gurgaon से दिल्ली की तरफ जाते हो, दिल्ली से Gurgaon की तरफ आते हो, तो आपका ये इस तरफ पड़ता है। और जैसे अगर आप दिल्ली से Gurgaon आते हो तो आपको लेफ्ट में सबसे बड़ा मॉल कौन सा नजर आता है, एम्बियंस मॉल। अब जस्ट इमेजिन के Dwarka Expressway का एम्बियंस होने वाला है, आप इसको ऐसे समझ सकते हो। इतना एक किलोमीटर का रिटेल, एक किलोमीटर का इसका फ्रंट है बेसिकली एल शेप के अंदर। और जो डील मैं आपको बता रहा हूँ, रेस्टोरेंट्स बता रहा हूँ, वो रेस्टोरेंट्स है आपके इसके टॉप पे, जहाँ मेरा ये कर्सर चल रहा है, टॉप फ्लोर पे ओपन एयर रेस्टोरेंट्स हैं जिसका, जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं, और इस टाइप का डेवलपमेंट एट प्रेजेंट यहाँ पे नहीं है। ये प्रोजेक्ट है तो ये बिल्कुल Dwarka Expressway, ये फ्रंट है। एक और मैं एंगल से आपको दिखा रहा हूं, ये आपका फ्रंट है Dwarka Expressway और ये प्रोजेक्ट है बिल्कुल। तो इतना बड़ा तो एम्बियंस का भी फ्रंट नहीं है, बट इसका फ्रंट है। तो ये जो मैं आपको रेस्टोरेंट्स बता रहा हूँ, यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर पे ट्रिपल हाइट शॉप्स हैं, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर पे रिटेल की दुकानें हैं, और जो रेस्टोरेंट्स का स्पेस है वो है आपका यहाँ पे थर्ड फ्लोर पे। थर्ड फ्लोर पे रेस्टोरेंट्स के स्पेसेस है और इसके अंदर हमारे पास स्पेशल ऑफर्स और स्पेशल डील्स है आपके लिए। तो इस टाइप का लुक एंड फील है यहाँ पे। प्रीमियम मॉल है ये Dwarka Expressway पे, अभी एट प्रेजेंट अंडर कंस्ट्रक्शन है ये। इस टाइप का लुक एंड फील है जो आपका एक किलोमीटर का रिटेल है, एक किलोमीटर फ्रंट का रिटेल है। ये इंटरनल व्यू है इसका, काफी जबरदस्त आर्किटेक्ट है इसका। तो आप you can have a look and feel about what it is going to be look like. This is view from first floor. ये व्यू है आपका टॉप फ्लोर से। तो ये इस टाइप के ओपन एयर रेस्टोरेंट्स हैं जहां पे आपको कुछ एरिया किचन के लिए मिलेगा और प्लस यहाँ पे आपको बैठने के लिए एरिया मिलेगा। For example this is going to look like. तो 2000 स्क्वायर फीट के रेस्टोरेंट्स हैं हमारे पास, यहाँ पे कुछ एरिया किचन के लिए आपको मिलेगा, प्लस यहाँ पे ओपन एरिया मिलेगा। तो ये 2000 स्क्वायर फीट के आसपास के ओपन एयर रेस्टोरेंट्स है और यहाँ पे अगर आप इसको शेड डालना चाहो तो इस टाइप के शेड्स भी डाल सकते हो, तो उसका भी प्रोविजंस है हमारे पास। ऑलराइट, और आज की डेट में ये इंटरनेशनल कॉन्सेप्ट है जो एम थ्री एम इंडिया के अंदर लेके आ रहा है, और ये आपका एक्सप्रेसवे चल रहा है और ये आपका ओपन एयर रेस्टोरेंट है। अगर मैं आपको इस पूरे प्रोजेक्ट का एक लेआउट दिखाऊं यहाँ पे, तो यहाँ पे मल्टीपल एंट्रीज हैं इस प्रोजेक्ट की। You can see है जो रेड पोर्शन है, मल्टीपल एंट्रीज है, ऑलमोस्ट एक किलोमीटर का फ्रंट है। तो यहाँ पे आपका काफी फ्रंट यहाँ पे Dwarka Expressway फेसिंग है, और आप यहाँ पे चलोगे तो ये भी एक रोड है, सेक्टर रोड है, तो यहाँ से भी फ्रंट है और इसके पीछे रेजिडेंशियल टावर्स हैं। वाइड एट्रियम है यहाँ पे for flawless connectivity, multiple entries है यहाँ पे आप देख सकते हो। और एम थ्री एम के एज अ बिल्डर बात करूं यहाँ पे मैं, तो काफी अच्छी 36 से 42 प्रोजेक्ट के आसपास अभी अंडर कंस्ट्रक्शन और डिलीवरी की स्टेज पे है। तो 13 रेजिडेंशियल के प्रोजेक्ट डिलीवर करे हैं, 14 कमर्शियल डिलीवरी करी है प्रोजेक्ट्स की, 6 अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी रेजिडेंशियल के और तीन चार प्रोजेक्ट अभी कमर्शियल के अंदर अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो काफी अच्छी खासी खासा पोर्टफोलियो है बिल्डर का, तो आप Trust कर सकते हो यहाँ पे।
और इस प्रॉपर्टी में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप बैंक एफडी से, गोल्ड से कहीं ज्यादा बेटर रिटर्न लेके आ सकते हो। और इवन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो उससे भी काफी अच्छा खासा रिटर्न लेके आ सकते हो। और ये सूटेबल किसके लिए है, किस कस्टमर के लिए है? <coughs> अगर आप एक बिजनेस ओनर हो, डॉक्टर हो, मैन्युफैक्चरर हो, ट्रेडर, इंपोर्टर, एक्सपोर्टर हो, तो आपके लिए परफेक्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। और दिल्ली के नजदीक इस टाइप की इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी इस रेट में आपको नहीं मिलेगी। दिल्ली के जो मॉल्स हैं और इवन जो दुकानें हैं अनऑर्गेनाइज्ड, वहां पे एक एक लाख रुपए पर स्क्वायर फीट का रेट है। यहां से उससे आपको लगभग वन टेंथ प्राइस पे आपको चीज मिल रही है। और यहाँ पे आसपास बहुत सारे एंटरटेनमेंट के ऑप्शन एट प्रेजेंट नहीं है। और लॉन्ग टर्म के अंदर आप यहाँ पे काफी अच्छा खासा लीज रेंट भी लेके आ सकते हो और बेटर आरओआई लेके आ सकते हो as compare to other asset classes like gold, share market, mutual fund, saving account और इवन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के मुकाबले। So this is how it is going to be look like. यहाँ पे एस्टिमेटेड फुटफॉल सवा लाख लोगों का रहने वाला है। क्यों रहेगा? क्योंकि 25 से ज्यादा रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट है आसपास जो कि एम थ्री एम के ही हैं, स्मार्ट वर्ल्ड के आ रहे हैं, पूरी diplomatic greens, Mahindra, Tata, ATS, Chintels, Raheja, India Bulls, Experion, बहुत सारे बिल्डर्स के प्रोजेक्ट हैं, शोभा के प्रोजेक्ट्स हैं, स्पेस के प्रोजेक्ट्स हैं। जहां पे जो लोग आएंगे वो यहाँ पे भी आएंगे। और जो लोग रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स में रह रहे हैं, इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर वो बिल्कुल पास में है, छब्बीस हजार करोड़ का मैसिव डेवलपमेंट। डिप्लोमेटिक एंक्लेव टू आ रहा है just like Chanakyapuri. International airport पास में ही है। दिल्ली का लार्जेस्ट ट्रांसपोर्टेशन हब द्वारका के अंदर वो बड़ा पास में है। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो गया, आसपास पंद्रह इंटरनेशनल स्कूल हैं, दस टेन फाइव स्टार होटल्स हैं और ten plus multi speciality hospitals हैं। और ये हंड्रेड परसेंट सेफ इन्वेस्टमेंट है with India one of the top developers with proven track record of multiple project delivery. जैसा मैंने ऑलरेडी बताया आपको, बहुत बेटर है घर में पैसा रखने से, क्योंकि घर में पैसा रखोगे तो वो डबल नहीं होगा। अगर आप कमर्शियल प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करोगे तो काफी अच्छा खासा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट लेके आ सकता है आपके लिए। एक किलोमीटर का फ्रंटेज है bang on Dwarka expressway with high catchment of premium projects. और ये जो आसपास का जो एरिया बिल्कुल स्मार्ट सिटी की तरह डेवलप हो रहा है, जहां पे सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, corporate hubs, entertainment, food and beverage के लिए स्पेशल शॉपिंग सेंटर्स। और अगर आपने आज ये मौका मिस कर दिया तो आप दो तीन चार साल के बाद रिग्रेट करोगे कि मैंने राइट टाइम पे डिसीजन क्यों नहीं लिया, जैसा ऑलरेडी बहुत सारे लोग रिग्रेट कर रहे हैं, पछतावा कर रहे हैं। और ये एक लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे उस एक लाख करोड़ में से आप अपनी दो तीन करोड़ रुपए की एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज का हिस्सा बन सकते हो।
तो ये पूरे Dwarka Expressway का one of the largest retail address है बैंग ऑन नेशनल हाईवे और आपको पता होगा Dwarka Expressway बिल्कुल नेशनल हाईवे। अगर मैं बात करूं यहाँ पे आईआईसीसी की, इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर, जैसा आप प्रगति मैदान हो गया, ग्रेटर नोएडा एक्सपो सेंटर हो गया, उस टाइप का मैसिव डेवलपमेंट यहाँ पे भी बन रहा है। छब्बीस हजार करोड़ का मैसिव डेवलपमेंट बड़ी फास्ट पेस से चल रहा है। अब मैं आपको प्राइस बता देता हूं कि पहले प्राइस क्या था और अब प्राइस रिवाइज होके क्या हो चुका है। जब ये प्रोजेक्ट लॉन्च में स्टेज में था तो एलजीएफ का रेट था उनतीस हजार रुपए, जिसपे एक सौ पिचहत्तर रुपए की गारंटी थी। ग्राउंड फ्लोर था उनतालीस हजार का, दो सौ पैंतीस रुपए की लीज गारंटी थी। यूजीएफ चौबीस हजार रुपए का रेट था, एक सौ चालीस रुपए की लीज गारंटी थी। फर्स्ट फ्लोर का रेट था उन्नीस हजार रुपए, एक सौ पंद्रह रुपए की लीज गारंटी थी। सेकंड फ्लोर का तेरह हजार रुपए का रेट था, अस्सी रुपए की लीज गारंटी थी। और यही बाद में प्राइस बढ़ के हो गया था आपका उनतीस हजार से इकतीस हजार रुपए हो गया था। ग्राउंड फ्लोर का अगेन प्राइस रिवाइज हो गया था बयालीस हजार नौ सौ, यूजीएफ का छब्बीस चार सौ, first floor, second floor, third floor का भी प्राइस रिवाइज हो गया था बीस हजार, चौदह हजार तीन सौ, तेरह हजार नौ सौ के आसपास। अब यहां से क्योंकि ग्राउंड फ्लोर ऑलरेडी बिक चुका है तो वहां पे हार्डली कोई इन्वेंट्री बची हुई है, तो अगेन जो लिमिटेड इन्वेंट्री बची हुई है उसकी वजह से कंपनी ने अगेन प्राइस रिवाइज कर दिया है। तो बाकी प्राइस तो सेम है, बट जो ग्राउंड फ्लोर है उसका प्राइस बढ़ के हो चुका है पचास हजार रुपए। तो जस्ट इमेजिन जिन लोगों ने उनतालीस हजार रुपए पे खरीदा वो आज की डेट में प्रीमियम पे बैठे हैं। तो जो मैं आपको डील दे रहा हूं वो भी एक तरीके का फर्स्ट रेट है जहां पे आप अच्छा खासा प्रीमियम कमा सकते हो। थर्ड फ्लोर आपको यहाँ पे अवेलेबल हो सकता है तेरह हजार नौ सौ रुपए पर स्क्वायर फीट पे। और हमारे लिए आपके पास कुछ बहुत special special super special deals हैं, ऑफर्स हैं, उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो आप इन दिए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो और हमारी टीम आपको असिस्ट करेगी एक बेस्ट सुपर बेस्ट ट्रांजैक्शन देने के अंदर विद Trust and Transparency. यहाँ पे जो रेट है एट प्रेजेंट ये है thirteen thousand nine hundred rupees per square feet with sixty five per square feet monthly guarantee. तो ये स्टैंडर्ड रेट है, बट उसके अलावा हमारे पास बहुत सारे एक स्पेशल ऑफर्स हैं। जब आप हमारे साथ एक ऑन टेबल ट्रांजैक्शन पे बैठोगे उस टाइम पे हम वो चीज आपको डिस्क्लोज करेंगे कि एट प्रेजेंट क्या आपके लिए स्पेशल ऑफर है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे प्राइसिंग की, तो ढाई करोड़ के आसपास से इन्वेस्टमेंट इसकी स्टार्ट होती है। दो हजार स्क्वायर फीट का आपको ओपन एयर रेस्टोरेंट मिलता है इस ट्रांजैक्शन के अंदर। और अगर मैं एप्रिसिएशन की बात करूं एम थ्री एम के प्रोजेक्ट्स की अक्रॉस Gurgaon, तो अर्बाना दस हजार रुपए पे लॉन्च हुआ था, आज पचास हजार रुपए के रेट पे है।
400 परसेंट का एप्रिसिएशन है। कॉस्मोपॉलिटन दस हज़ार रुपए पे लॉन्च हुआ था, तीस हज़ार रुपए पर स्क्वायर फीट का रेट है, तैतीस परसेंट का एप्रिसिएशन है। ऐसी टी पॉइंट के अंदर 122 परसेंट का एप्रिसिएशन है, अर्बाना प्रीमियम में 45 परसेंट। तो 45 और तीस चालीस परसेंट से लेके 400 परसेंट तक प्रॉपर्टी अप्रिशिएट हुई है पिछले कुछ सालों के अंदर अक्रॉस आपका Gurgaon एम थ्री एम की डिफरेंट प्रॉपर्टी सो उसका आपको ही टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे one of the biggest developer है एम थ्री एम तो आप ट्रस्ट कर सकते हो ऑलरेडी काफ़ी प्रोजेक्ट्स डिलीवर करे हुए हैं, पंद्रह से ज़्यादा प्रोजेक्ट डिलीवर करे हुए हैं, तीन हज़ार एकड़ का लैंड बैंक है और अल्टीमेटली आपके पास प्रॉपर्टी है as a collateral as a security आपके हाथ में। और आपके पास ऑप्शन है कि अगर आप डे वन से अगर रेंट सिक्योर करना चाहो तो वो भी आप इजीली कर सकते हो। और आने वाले टाइम के अंदर आप पे काफ़ी अच्छा खासा फुटफॉल रहेगा, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा खासा रेंटल रहेगा। तो अगर आप इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप इन दिए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और अगर आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन है अगले तीन से पाँच साल का, तो इसके लिए one of the best investment opportunity है। बट अगर आप चाहते हो कि यार तीन महीने, छह महीने में ट्रेडिंग करके मैं निकल जाऊँ, तो ये प्रोजेक्ट आपके लिए नहीं है। Let me be very frank, तीन से पाँच साल का होराइजन एटलीस्ट होना चाहिए, तभी आप एंटर करो इस एक किलोमीटर के फ्रंटेज वाले प्रोजेक्ट के अंदर। और यहाँ पे आसपास जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया काफी रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं, एयरपोर्ट हो गया, आईएसीसी हो गया, जिसकी वजह से यहाँ पे काफी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। और इसके अलावा अगर आप ग्राउंड फ्लोर पे रिटेल दुकानें लेना चाहो, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर पे, इवन if अगर आपका बजट कम है तो भी आप हमको कॉन्टैक्ट कर सकते हो दिए हुए नंबर पे। तो that's all about this video guys, thank you so much once again for watching till here. मिलता हूं मैं भी आपको किसी और वीडियो के अंदर, बट जाते जाते एक रिक्वेस्ट करूंगा कि इन केस अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, सो दैट आपको इस टाइप के वीडियोस के फ्यूचर में नोटिफिकेशंस आते रहे। सैकड़ों वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं आपके लिए, और मेक श्योर अगर आपने हमारा एक भी वीडियो मिस कर दिया तो समझ लीजिए आपने अपना लाखों करोड़ रुपए का लॉस कर दिया और अगर गलत डिसीजन ले लिया। चलिए चलता हूं मैं अभी, मिलता हूं आपको किसी और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much for watching.